वही गाइस, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे हो गए। मेरे कॉन्टीन्यूसली वीडियोस को देख रहे हो, जो मैंने प्रीवियस में वीडियोस डाले हैं, लाइक अभी मैंने एक नेटवर्क के वीडियो डाले हैं और करंट के बारे में वीडियो डाले हैं, ठीक। और भी बहुत सारे वीडियोस Playlist में पड़े हुए हैं, लाइक इंडक्टर, कैपेसिटर, रजिस्टर हो गया, डायोड हो गया, ट्रांजिस्टर हो गया, माइक्रो प्रोसेसर, Digital Electronics, इन सभी के वीडियोस हमारे Playlist में पड़े हुए हैं। तो आप जस्ट जाकर के Playlist को checkout कर सकते हो हमारे चैनल पे, या नीचे डिस्क्रिप्शन में भी जाके देख सकते हो, आपको काफ़ी अच्छा एक आइडिया मिलेगा, ठीक है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे about the DC current. What is a DC current, DC current क्या होता है। DC current बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है as for the right now कि अगर हम ELECTRONICS के फील्ड में बात करें, ELECTRONICS के फील्ड में 99% जो हमारा यूज़ होता है that is the AC DC circuit, that means DC supply. तो हम DC सप्लाई के बारे में कंप्लीट थोड़ा सा जब आपको Introduction दूंगा about the DC supply. DC supply होता क्या है, तो सबसे पहले ये भी बताऊंगा कि आपको कि DC सप्लाई के कितने टाइप्स होते हैं, लाइक पल्सेटिंग DC क्या होता है, प्योर DC क्या होता है, अनरेगुलेटेड DC क्या होता है, इन सभी का मतलब बताऊंगा। तो सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे what is a DC। एक मैं जनरल एक आपके साथ एक मैं अगर सिग्नल एक जस्ट ड्रॉ करूँ, लेट्स से कि मैं कुछ सिग्नल्स को ड्रॉ करता हूँ and then you have to just comment down कि what is the exactly which type of DC signal और um, कौन सा DC सिग्नल है, ठीक है। तो लेट्स से कि अगर मैं ये बोलूँ, ये मेरा एक क्या है सिग्नल है, दैट इज़ टाइम टी और दिस द वोल्टेज, ठीक है। मैं एक वोल्टेज के टर्म में बात करता हूँ and just I have draw draw, ठीक है, this is a signal, okay. ये क्या है हमारा, ये एक सिग्नल है, this is let's say this V M, this is minus V M, ठीक है। ये क्या है हमारा एक सिग्नल है। अनदर साइड में एक और ड्रॉ करता हूँ, this is a time, this is a V of t, ये भी हमारा क्या एक सिग्नल है, ये भी हमारा क्या सिग्नल है, this is called V M, ये भी हमारा क्या एक सिग्नल है, ठीक है। और सिग्नल बनाता हूँ, T, this is V of t, ठीक है, ये भी हमारा एक प्रकार का क्या सिग्नल है, ठीक है। और सिग्नल बनाता हूँ, T, this is V of t। अब इनमें से आपको आइडेंटिफाई करना है which one is a DC signal. और अगर मैं और की बात करूं तो इसमें से कौन कितने सारे सिग्नल हैं जो DC के DC सिग्नल हैं, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जो हमारा AC और DC के बीच में डिफ्रेंशिएट हम अगर हम करें कि क्या होता है, तो DC सिग्नल का मतलब होता है कि a signal which consist only positive signals, only positive signals मतलब पॉजिटिव साइड, एक ऐसा सिग्नल हो जो केवल और केवल पॉजिटिव और निगेटिव सिग्नल उसमें पार्ट नहीं होता है, उसे हम DC सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। मतलब कि क्या हुआ, जैसे कि अगर इस सिग्नल की अगर मैं एनालिसिस करता हूँ, इस सिग्नल में आपके पास ये पॉजिटिव के भी पार्ट है और इसके पास ये निगेटिव के भी पार्ट है, तो ये पॉजिटिव और निगेटिव दोनों के दोनों पार्ट होंगे, तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे ये सिग्नल क्या होगा, DC AC signal होगा। This signal is an AC signal, ठीक है। ये कैसा सिग्नल है, एसी सिग्नल है, ठीक है। और DC सिग्नल क्या होता है, DC सिग्नल यूनिलेटरल सिग्नल होता है, ठीक है। यूनिलेटरल का मतलब क्या हुआ, केवल एक ही साइड में आपके सिग्नल होंगे। ये सिग्नल कैसा है, ये सिग्नल कैसा है, ये सिग्नल भी आपका जो है, ये सिग्नल कैसे है आपके, ये सिग्नल आपका जो है ये DC सिग्नल है। क्यों DC सिग्नल है, क्यों? क्योंकि ये केवल पॉजिटिव साइड में है, निगेटिव साइड में नहीं है। ये केवल क्या है, पॉजिटिव के साइड में है। तो सिग्नल आपका कैसा है, पॉजिटिव साइड में। तो ये आपका कैसा सिग्नल हो गया, this is your DC signal. ये कैसा सिग्नल है, ये भी DC सिग्नल है। क्यों? क्योंकि ओनली पॉजिटिव साइड को ये क्या कर रहा है, कैप्चर कर रहा है, निगेटिव साइड को कुछ भी नहीं कर रहा है। ये कैसा है, ये भी आपका क्या है, पॉजिटिव साइड है। मतलब क्या हुआ, ये भी आपका कैसा सिग्नल है, DC. मतलब कि फर्स्ट सिग्नल जो है ये केवल क्या है आपका, ये केवल आपका एसी सिग्नल है, बाकी सारे के सारे DC सिग्नल है। बट आप बोलोगे सर अब DC में कौन से सिग्नल है, तो देखो DC में जो आपके इस तरह के सिग्नल होते हैं, मतलब इसमें क्या है, ये आपका फिल्टर फॉर्म में नहीं है। इसमें क्या हो रहा है, voltage up down up down, voltage बढ़ रहा है घट रहा है, मतलब एक पर्टिकुलर, मान लो कि अगर मैं बोलूँ ये ज़ीरो है, ये फाइव वोल्ट है, तो यहाँ पे आपका वोल्टेज क्या हो रहा है, ज़ीरो से वी फाइव वोल्ट क्या कर रहा है, वैरी कर रहा है। वोल्टेज क्या हो रहा है, वैरी कर रहा है with respect to time. Time जैसे जैसे बढ़ेगा वोल्टेज क्या होगा, ups and down. Voltage regular नहीं है, एक कांस्टेंट वोल्टेज DC का नहीं मिल रहा है। So due to this reason ये हमारा कहलाता है पल्सेटिंग DC. कैसा DC कहलाएगा, पल्सेटिंग DC, पल्सेटिंग DC. उसी तरह से अगर इस वाले सिग्नल की बात करूं तो ये कैसा सिग्नल है, इसमें नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा है, इसमें एक वैल्यू मैक्सिमम है, है ना। उसके बाद देखो एक पॉइंट का वैल्यू मैक्सिमम है, बाकी फ्रीक्वेंटली चेंजेस हो रहे हैं। तो इस तरह के हम सिग्नल, DC सिग्नल बोलते हैं अनरेगुलेटेड सिग्नल, अन अनरेगुलेटेड है ना, अनरेगुलेटेड DC. ये वाला जो आपका DC देखो एकदम कांस्टेंट है, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में जो वोल्टेज है ये एकदम एक्यूरेट जा रहा है, मतलब V is equal to T हो रहा है, मतलब क्या रहा है, वोल्टेज जितना होगा उतना टाइम पे ये क्या होगा, चेंज होता है। टाइम बढ़ता जाएगा आपका, है ना, टाइम क्या होगा बढ़ता जाएगा, बट वोल्टेज क्या होगा आपका सेम होगा। तो ये हमारा होता है प्योर DC, प्योर DC. मतलब DC सिग्नल क्या हो गया आपके, तीन तरह के DC के सिग्नल होते हैं, है ना। बेसिक DC सिग्नल कितने तरह होते हैं, तीन तरह के होते हैं, pulsating DC, unregulated DC signal और प्योर DC. हम मोस्टली कोशिश करते हैं प्योर DC सिग्नल को यूज़ करना, ठीक है, बट प्योर DC सिग्नल होते नहीं है, इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं, फिल्टर। आप रेक्टिफायर देखोगे, मैं जस्ट एक अगर ब्लॉक डायग्राम बनाऊँ पीएसडी का, पीएसडी का मतलब होता है पावर सप्लाई डिज़ाइन, मैंने ऑलरेडी बना रखा है। तो अगर मैं एक नॉर्मल पीएसडी की बात करता हूँ तो पीएसडी में क्या होगा, देखो अभी सबसे पहले हमारे पास होंगे ट्रांसफार्मर, ठीक है, हमारे पास क्या होंगे, ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, मान लो यहाँ से 230 वोल्ट एसी आया, ठीक है, this is AC signal, AC signal sine wave बनता है अंदर में, ठीक है, एसी सिग्नल है। इसमें मैं क्या करूँगा, स्टेप डाउन कराऊंगा, ठीक है। यहाँ पे लेट से कि अगर मैं ये बोलूँ, मैं यहाँ पे प्लस माइनस 24 वोल्ट मैं ले लिया एसी। ये कौन सा ट्रांसफार्मर मैंने यूज़ किया, यहाँ पे मैंने किया 230 वोल्ट एसी बाई, ठीक है, कितना 24 वोल्ट एसी, मतलब कैसा हुआ ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हुआ, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर मैंने क्या किया, स्टेप डाउन किया, यानी वोल्टेज को ड्रॉप किया। अब क्या यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा रेक्टिफायर, रेक्टिफायर। सो रेक्टिफायर का काम क्या होगा, रेक्टिफायर का यहाँ पे काम होगा एसी टू DC में कन्वर्ट करना, ठीक है। अभी सिग्नल भी ड्रॉ करूँगा। रेक्टिफायर ने क्या किया, DC में काम कन्वर्ट किया। अभी मैं क्या करूँगा, अभी मैं जस्ट आपको एक्सप्लेन करूँगा। अब मैं एक लगाऊंगा रेगुलेटर, रेगुलेटर, लेट से कि अगर मैं रेगुलेटर यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे को चाहिए रिक्वायरमेंट है ट्वेल्व वोल्ट की, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ट्वेल्व वोल्ट का मैं एक रेगुलेटर लगाऊंगा जो कि होगा twenty four by twelve volt, ठीक है। ये हुआ, यहाँ से भी ट्वेंटी फोर वोल्ट आपके आ रहे हैं इनपुट। आउटपुट में मैं अब लगाऊंगा एक फिल्टर, आउटपुट में मैं क्या लगाऊंगा, फिल्टर, और यहाँ से मैं आउटपुट ले लूँगा, ठीक है, plus minus five volt, sorry twelve volt. अब देखो हो क्या रहा, अब एनालिसिस करा, कराता हूँ आपको, ये वाले पार्ट में इरेज करता हूँ, ठीक है। देखो इनपुट मैंने दिया एसी सिग्नल 230 वोल्ट, ठीक है, इनपुट मैंने क्या दिया, एसी सिग्नल दिया, ठीक है। ये जो वोल्टेज है ये कितना है, 230 वोल्ट। एक्चुअली 230 वोल्ट होता नहीं है, ये 230 वोल्ट हम वोल्टेज बोलते हैं, बट ये आर, जो हम कैलकुलेट करेंगे वो आरएमएस में वोल्टेज आता है, ठीक है। ये कितना था, 230 वोल्ट का दिया आपको वी ऑफ टी, ठीक है। अब देखो यहाँ से जो आपको आउटपुट मिला ये कितना मिला, ये आपको मिला 24 वोल्ट। देखो मैंने छोटा क्यों बनाया, एम्पलीट्यूड देखो ये छोटा है, ठीक है, एम्पलीट्यूड कम किया है ना, मतलब कि वो सिग्नल कम हुआ, 24 वोल्ट हुआ टाइम, ठीक है, टाइम के रिस्पेक्ट में। रेक्टिफायर ने काम क्या किया, इस सिग्नल को, इस निगेटिव वाले पार्ट को क्या किया, कट कर दिया। रेक्टिफायर का काम क्या होता है, एसी टू DC। तो एसी सिग्नल था, एसी सिग्नल मतलब दोनों पोलैरिटी हो, इसने क्या कन्वर्ट किया, DC में कन्वर्ट किया, यानी ये केवल पॉजिटिव पार्ट को लेके आएगा, अभी जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। ये क्या किया, 24 वोल्ट को DC में कन्वर्ट किया। अब देखो ये DC प्योर DC है नहीं है, प्योर DC नहीं है। अब भाई इस DC को मेरे को करना है रेगुलेटर से पास, क्यों, क्योंकि अब मान लो मेरे को 12 वोल्ट की रिक्वायरमेंट है, तो मैं यहाँ से जो हमारा आउटपुट आएगा वो कैसा आउटपुट आएगा, वो आउटपुट कुछ इस तरह का आएगा, ठीक है, बारह वोल्ट चलो मिल गया, बट अभी भी सिग्नल क्या आपका डिस्टर्ब हो रहा है, मतलब एक्यूरेट बारह वोल्ट नहीं मिल रहा है। बारह है, कभी ग्यारह जाएगा, कभी दस जाएगा, इस तरह से चलेगा, फिर कभी ग्यारह चला जाएगा, है ना, अनरेगुलेटेड सिग्नल। फिल्टर लगा के मैंने क्या काम किया यहाँ पे, फिल्टर लगा के जो नॉइज़ वाले पार्ट थे इसको मैंने कैंसिल कर किया और मैं यहाँ पे लगाया बारह वोल्ट, ठीक है। तो इस तरह से हमारा काम होता है इस सिग्नल का। तो Direct Current का काम क्या हुआ, एसी से कर, जो हमारा फ्रीक्वेंसी नॉइजेज आ रहे हैं ना सिग्नल में, उसको ड्रॉप कराने के लिए इसको सबसे अच्छा काम करता है जो होता है वो हमारा, वो होता है low pass filter. Low pass filter का काम क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी को रोकना, लो फ्रीक्वेंसी को पास करना, ठीक है। इसी का अगर आप बिहेवियर देखोगे थोड़ा सा कैपेसिटर और इंडक्टर में, तो कैपेसिटर और इंडक्टर में क्या काम होता है, तो ये चीज़ थोड़ा सा मैं बताता हूँ, ठीक है। तो देखो कैपेसिटर और इंडक्टर के बारे में अगर बताऊँ, जस्ट मैं general term, this is our capacitor C. Capacitor का अगर आप इसका अगर लैपलास के फॉर्म में लिखोगे तो इसको आप कैसे लिखोगे, X C is equal to one upon J omega C, J omega X C, ठीक है। इंडक्टर का आप क्या लिखोगे, एल है तो इसका एक्स एल में क्या लिखोगे, जे ओमेगा एल, ठीक है। आपको पता होता है एज यू नो दैट कि DC में जो होता है फ्रीक्वेंसी नहीं होता है, DC फ्रीक्वेंसी लेस होता है, मतलब DC सिग्नल में फ्रीक्वेंसी क्या होगा, ज़ीरो हर्ट्स होता है आपका, और एसी में क्या होता है, फिफ्टी हर्ट्स, सिक्सटी हर्ट्स, इस तरह की रिक्वायरमेंट होती है, जीरो हर्ट्स होता है। अब हमें पता होता है कि ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, टू पाई एफ होती है, ठीक है। ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, टू पाई एफ होती है, है ना, यही होती है ना, ओमेगा की वैल्यू टू पाई एफ होती है। तो अगर मैं यहाँ से फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करूँ, नहीं ठीक है, अगर मैं ओमेगा की वैल्यू कैलकुलेट करूँ, फ्रीक्वेंसी को अगर मैं जीरो हर्ट्स पुट करूँ तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू क्या आ गई, जीरो रेडियन पर सेकंड, ठीक है। यहाँ अगर मैं जीरो पुट करूँ तो एक्स सी क्या हो गया, जे अपॉन ओ, यहाँ पे जीरो पुट करूँगा, ओमेगा की वैल्यू जीरो अगर यहाँ पे आएगी तो वन अपॉन जीरो यानी क्या हो गया, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी हो गया तो इन्फिनिटी का मतलब क्या होता है, that is open circuit, open circuit. Capacitor inductor में यहाँ पे जीरो अगर पुट करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, जीरो अगर मैं पुट किया तो एक्सएल क्या हो गया आपका, जीरो, जीरो, तो जीरो का मतलब क्या हुआ, शॉर्ट सर्किट। जीरो का मतलब क्या हुआ, शॉर्ट सर्किट। जब मैं ट्रांजिएंट पढ़ाऊंगा ना, ट्रांजिएंट के बारे में बताऊंगा तो आपको और भी अच्छे से क्लैरिटी मिलेगी कि क्यों ये जीरो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, ओपन सर्किट, जीरो, ये क्या हुआ, शॉर्ट सर्किट। तो इंडक्टर जो कैपेसिटर जो आपका बिहेव करेगा वो इस तरह का बिहेव करेगा सी, और इंडक्टर जो आपका बिहेव करेगा वो कैसा बिहेव करेगा, एज एन शॉर्ट सर्किट, ओपन सर्किट, ठीक है। तो ये बेसिक कैलकुलेशन आप देखो, तो इस तरह से जब सर्किट में आप DC एनालिसिस करते हो तो DC एनालिसिस में आपको पता होना चाहिए कैपेसिटर हमेशा आपका ओपन सर्किट होता है, बट लोअर फ्रीक्वेंसी के लिए होता है। जब हायर फ्रीक्वेंसी होगा तो यही कैपेसिटर आपका एज ना शॉर्ट सर्किट काम करेगा। तो कैपेसिटर का बिहेवियर दोनों तरह का होता है, ओपन सर्किट भी काम कर सकता है, शॉर्ट सर्किट भी काम कर सकता है। और फिर से इंडक्टर भी आपका ओपन सर्किट की तरह भी बिहेव कर सकता है, शॉर्ट सर्किट की तरह भी बिहेव कर सकता है, depending upon what condition we are using, कौन सा कंडीशन है। अगर मैं आरएफ सिग्नल में डिज़ाइन करूँगा सर्किट, जब आरएफ सिग्नल में कभी बताऊँगा आपको पीसीबी वगैरह जब लेआउट डिज़ाइन करते हैं, जब आरएफ सर्किट डिज़ाइन करूँगा तो आरएफ में फिर क्या होगा, ये कैपेसिटर DC सर्किट में भी ओपन नहीं होगा, ये शॉर्ट सर्किट ही होगा, ठीक है। कैपेसिटर इंडक्टर, ये इंडक्टर आपका है ना, इंडक्टर भी क्या हो रहा है, शॉर्ट सर्किट हो रहा है जब DC सिग्नल में, बट एक टाइम के बाद DC सिग्नल में भी ये क्या होगा, ओपन सर्किट की तरह काम करेगा जब फ्रीक्वेंसी होगी, when the frequency is available। क्यों? क्योंकि रेडियो फ्रीक्वेंसी पे जब आप काम करोगे आरएफ सिग्नल पे, आरएफ एनालिसिस सर्किट पे, तो वहाँ पे फ्रीक्वेंसी आएगी, सप्लाई DC होगी, बट फ्रीक्वेंसी की वजह से, फ्रीक्वेंसी की वजह से नॉइज़ आएगी और उस नॉइज़ को हम रिमूव करने के लिए फिर इंडक्टर या कैपेसिटर को यूज़ करेंगे as an low pass filter और हाई पास फिल्टर। वो जब पढ़ेंगे तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आशा करूँगा आपको ये बेसिक DC के बारे में समझ में आया होगा कि हम DC को किस तरह से यूज़ करते हैं और DC का क्या मतलब होता है। मैं कोई टीचर नहीं हूँ, मैं जस्ट एक ट्रेनर हूँ जो कि इंजीनियरिंग के लड़कों को, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को गाइड करता हूँ, ठीक है। तो मुझे जो इंपॉर्टेंट लगता है कि ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, वो चीज़ें मैं डिलीवर करता हूँ और उस पर्सपेक्टिव से करता हूँ जो एक इंजीनियर की रिक्वायरमेंट होती है। मैं आपको एक किसी एग्ज़ाम या किसी क्लास में बैठा के नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं वो चीज़ें पढ़ा रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, जो आपको आनी चाहिए, जो मेजर चीज़ें होती हैं जब सर्किट डिज़ाइन करते हो तो। तो इसी तरह की मैं वीडियो लेकर के आगे भी आता रहूँगा। तो मिलूंगा किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching this video.